हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे SBI PO जुलाई 2018 के कुछ इंग्लिश क्वेश्चंस, और ये लेटेस्ट पैटर्न के कुछ क्वेश्चंस हैं और इसी तरीके के क्वेश्चन फोर्थ कमिंग बैंकिंग एग्जाम जैसे ibps po और क्लर्क में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, एक ये पैराजम्बल का क्वेश्चन है और यहाँ पर एक क्वेश्चन मान सकते हैं आप, या स्टेटमेंट एक मान सकते हैं, और इस स्टेटमेंट को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है और इन चारों पार्टों को आपको सीक्वेंस में रखना है और उसके बाद जो सीक्वेंस बनेगा, जो करेक्ट सीक्वेंस बनेगा, वो आपका आंसर इसमें होगा। A C D B B C A D, इस तरीके से ये सीक्वेंस आपको बनाना है और ये है आपका क्वेश्चन स्टेटमेंट। तो चलिए इसको पढ़ते हैं और देखते हैं किस तरीके से इसको किया जा सकता है। इसमें देखिए, एग्जामिनर जो टेस्ट करता है, आपका लॉजिक सबसे ज़्यादा इसमें टेस्ट होता है, आपका लॉजिक और कॉमन सेंस सबसे ज़्यादा टेस्ट होता है, और उसके बाद आप मान सकते हैं कि आपकी वोकेबलरी चेक होती है, और उसके बाद आप मान सकते हैं कि आपकी ग्रामर की नॉलेज चेक होती है। ठीक है, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें, कॉमन सेंस और लॉजिक को अप्लाई करें और उसके बाद ग्रामर और वोकेबलरी को आप अप्लाई करें। अब देखिए, यहाँ से देखते हैं, the apex court had ordered that the, मतलब अपेक्स कोर्ट हम बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट को, तो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया था। सुप्रीम कोर्ट किस चीज़ के बारे में ऑर्डर किया था उसने, तो उस, उसका जो लिंक होगा वो आगे आएगा। The apex court had ordered that the deadline be extended. ठीक है, अपेक्स कोर्ट ने ऑर्डर किया था कि डेडलाइन बी एक्सटेंडेड, कि डेडलाइन को बढ़ाया जाए, deadline be extended till the five जज कॉन्स्टिट्यूशन। देखिए, फाइव जज कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है? फाइव जज की, फाइव जज का जो एक ग्रुप होता है उसको हम, उसको हम लीगली, उसको हम बेंच बोलते हैं। ठीक है, तो इसलिए फाइव जज के बाद कॉमन सेंस ये कहता है कि बेंच जो वर्ड है वो ही आना चाहिए। ठीक है, तो the apex court had ordered that the deadline be extended. देखिए, इसके बाद apex court had ordered that the के बाद डेडलाइन वर्ड ही आ सकता है, क्योंकि डेडलाइन के बारे में और अपेक्स कोर्ट ने ऑर्डर किया है। The apex court had ordered that the deadline be extended till the five जज कॉन्स्टिट्यूशन। फाइव जज जो उनका ग्रुप होता है उसको हम बेंच बोलते हैं। तो इसलिए इसमें पहले, इसमें सबसे पहले आएगा बी और उसके बाद आएगा डी। ठीक है, तो यदि आप इस बारे में श्योर हैं कि बी और डी का कॉम्बिनेशन ही आना चाहिए तो वही आपका आंसर इसमें होगा। अब बी और डी के इसमें दो ऑप्शन नहीं है, जैसे बी डी सी ए है या बी डी ए सी अगर होता तो बी डी के बाद आपको थोड़ा सा और पढ़ना पड़ता, लेकिन चूंकि इस बारे में आप श्योर हैं इसलिए इसका आंसर होगा बी डी सी ए। लेकिन इसको हम आगे से थोड़ा सा और देख लेते हैं कि सेंटेंस का क्या आ, मतलब है। The apex court had ordered that the deadline be extended till the five जज constitution bench delivers its judgment. Apex court जो अपना जजमेंट देता है वो किस पर देता है? वो जजमेंट पिटीशंस पर देता है। तो इसके बाद आपका सी ही आ सकता है, delivers its judgment on petition challenging the, अब चैलेंजिंग what, ठीक है, पिटीशंस जो थे वो किस चीज को चैलेंज कर रहे थे? वो चैलेंज कर रहे थे biometric scheme and the enabling law को। तो इसके बाद ए आ सकता है, तो इसलिए इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बी डी सी ए। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा और इसमें कॉमन सेंस जो है, जो लॉजिक है, उसको आपको अप्लाई करना है और उसके बाद जो, अ, ग्रामर, अ, ग्रामेटिकली सेंटेंस किस तरीके से कनेक्ट होता है उसको आपको देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिपीलिंग एक वर्ड आया है, इसको मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं और ये वर्ड आपको, अ, मेरी ई बुक्स में भी मिल जाएगा। तो रिपीलिंग का अर्थ होता है कि उसको वापस ले लेना, कैंसिल कर देना। किसी चीज़ को पहले आपने अप्लाई कर दिया और उसके बाद उसको वापस ले लेना, यानी उसको कैंसिल कर देना, उसको हम बोलते हैं रिपील। रिसेंट भी इसके लिए एक वर्ड होता है, रिसेंट, रिवोक भी इसको हम बोलते हैं। तो repealing the law that safeguard, safeguard what, यदि हम उस लॉ को रिपील करें, कैंसिल करें जो सेफगार्ड करता है, किस चीज को सेफगार्ड करता है। अब देखिए यहां पर एक चीज आई है, यहां पर एक वर्ड आया है फ्लड गेट्स। ठीक है, अब फ्लड गेट्स जो वर्ड है वो किसके साथ जुड़ेगा? फ्लड गेट जो जुड़ेगा वो जुड़ेगा द इंडिजिनस पीपल। देखिए फ्लड गेट्स, अ, जो जुड़ेगा वो ओपन के साथ जुड़ेगा, क्योंकि ओपन द फ्लड गेट्स का मतलब होता है जैसे, जैसे, जैसे एक कॉमन सेंस लगाए हैं तो ओपन के साथ गेट जुड़ सकता है। यहाँ पे गेट्स जुड़ा है, यहाँ पे गेट दिया है और यहाँ पर ओपन दिया है, तो ओपन के साथ गेट्स जुड़ सकता है। यानी ये जो सेंटेंस है ये एक मैंडेटरी पेयर यहाँ पर बना रहे हैं, डी और ए। ठीक है, लेकिन ओपन द फ्लड गेट्स एक इडियम भी होता है जिसका मतलब होता है कि सपोज आपने कोई एक्शन लिया, सपोज आपने कोई काम किया और उसके बाद जो निगेटिव सीक्वेंसेस हैं, जो निगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जो निगेटिव परिणाम हैं वो शुरू हो गए। ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं ओपन द फ्लड गेट्स, मतलब बहुत सारे निगेटिव परिणाम शुरू हो जाना किसी चीज के। यदि आप किसी चीज को करते हैं और उसकी बदौलत कुछ निगेटिव शुरू हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं open the flood gates of. ठीक है, तो ये एक इडियम भी है और कॉमन सेंस ये कहता है कि ओपन के बाद गेट वर्ड जो है वो लग सकता है। तो इसको देखते हुए हम इसको हम अब अब कंबाइन करेंगे। Repealing the law that safeguard, that safeguard the indigenous people would open the floodgate of poaching. ठीक है, पहले आया इसमें, इसमें आएगा डी और फिर आएगा A. Repealing the law that safeguard the indigenous people would open the floodgate of poaching.
And it would lead to, ठीक है, उसके बाद आपका बी आ जाएगा, यानी D A B, D A B इसमें एक कॉम्बिनेशन बन रहा है और डी ए बी जो है वो एक ही ऑप्शन में इसमें दिया है, डी ए बी सी, ठीक है, तो इसलिए यहां पर आपका जो आंसर होगा वो होगा बी, डी ए बी सी। इस तरीके से ये आंसर आपका बन जाएगा। इसमें कॉमन सेंस आपका और लॉजिक आपका ज़्यादा इसमें चेक होता है और ग्रामर की नॉलेज और वोकेबलरी थोड़ी कम चेक होती है इसमें। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं। My thought are with the families, my thoughts are with the families. मेरे थॉट्स जो है वो फैमिलीज के साथ हैं, लेकिन किन फैमिली के साथ हैं? तो यहाँ पर यदि आप कॉमन सेंस लगाएं तो इसमें फैमिलीज के साथ ये वाला वर्ड जुड़ सकता है, families of those who have lost their loved one. यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ग्रामर आपकी चेक हो रही है कि यहाँ पर चूंकि फैमिलीज एक नाउन है तो इसके बाद हम ऑफ those ही लगा सकते हैं, उन लोगों की family. My thoughts are with the with the families of those who have lost their loved one, ठीक है, जिन्होंने अपने प्रियजनों को खो दिया है। तो अपने प्रियजनों को कौन खोएगा? फैमिली ही तो खोएगी। तो इसीलिए यहां पर इसमें ये जो सेंटेंस है ये ही इसके आगे आएगा। My thoughts are with the families of those who have lost their loved one, ठीक है, तो यहां पर सी पहले आएगा, my thoughts are with the families of those who have lost their loved one, जिनने अपने प्रियजनों को खो दिया है। किस चीज में खो दिया है? इन दिस अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट, ठीक है, तो सी पहले आएगा और उसके बाद ए आएगा, ठीक है। यदि सी और ए का इसमें आंसर दिया है, देखिए ये दिया है सी ए डी बी, तो बाकी के क्वेश्चन को आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है और आपका आंसर होगा इसमें सी ए डी बी। यदि दो ऑप्शन दिए हैं, जैसे सी ए यहां पर भी दिया है और यहां पर भी दिया है, तो फिर आप उसको सेंटेंस को थोड़ा सा एनालाइज करना पड़ेगा कि सी ए के दो ऑप्शन हैं और उन दो ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आएगा। लेकिन यहां पर सी ए का केवल एक ही ऑप्शन दिया है, इसलिए आपका आंसर होगा डी। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना होता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवरल पीपल बिकेम लीडर्स। अब देखिए लीडर्स के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? सेवरल पीपल बिकेम लीडर्स, आप देखिए ये वाला सेंटेंस जोड़ सकते हैं इसमें, एंड मिनिस्टर्स, क्योंकि लीडर्स और मिनिस्टर्स दो इक्विवेलेंट वर्ड हैं और एंड के साथ जुड़े हुए हैं, तो इसलिए कॉमन सेंस ये कहता है कि लीडर्स के साथ मिनिस्टर वर्ड वाला सेंटेंस जुड़ सकता है। Several people became leaders and ministers after that, तो इसमें बी सबसे पहले आएगा, ठीक है, after that rally but the people, तो इसके बाद ही सी आ जाएगा इसमें, after that rally but the people belonging to the community, इसमें डी आ जाएगा, people belonging to the community remained where they were, इसमें आ जाएगा ए।
ठीक है, तो ये आपका कॉम्बिनेशन बन जाएगा बी सी डी ए, यानी सेकंड इसमें आपका आंसर हो जाएगा। इस तरीके से करना है। सेवरल पीपल बिकेम लीडर्स, और लीडर्स के बाद हमने एक, एक कॉमन सेंस अप्लाई किया। कॉमन सेंस के अकॉर्डिंग इसमें मिनिस्टर आ सकता है कि मिनिस्टर और लीडर इक्विवेलेंट वर्ड्स हैं। तो several people became leaders and ministers after that rally, but the people, लेकिन जो लोग कम्युनिटी से बिलोंग करते थे वो लोग वहीं के वहीं रह गए। ठीक है, काफ़ी सारे लोग लीडर्स और मिनिस्टर बन गए, लेकिन जो लोग कम्युनिटी से बिलोंग करते थे वो लोग वहीं के वहीं रह गए। ये सेंटेंस का मतलब है और इसमें आपका आंसर होगा B C D A. Next question हम देखते हैं, he also directed the department. ये SBI PO का जो पेपर हुआ है प्री का, जुलाई के, ये ये रियल क्वेश्चंस है, ये ऐसे क्वेश्चन नहीं है कि मैंने किसी बुक में से ले लिए या और किसी जगह से ले लिए, ये रियल क्वेश्चंस है जो SBI PO pre 2018 में जुलाई में पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम पढ़ते हैं, he also directed the department to develop the new school as model. He also directed के बाद तो टू ही वर्ड आएगा, तो यहाँ पर ये टू इस, इसमें बिल्कुल सही है क्योंकि डायरेक्टेड वर्ब है और इसके बाद टू जो वर्ड है वो आना चाहिए यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले तो इसमें ए ही आएगा क्योंकि टू वाला कंस्ट्रक्शन, टू वाला सेंटेंस और कोई नहीं दिया है इसमें। He also directed the department to develop the new school as, उन्होंने उन्होंने डिपार्टमेंट को डायरेक्ट किया कि स्कूल्स को वो डेवलप करें एज मॉडल। अब मॉडल के बाद क्या आएगा, एज एज मॉडल। स्कूल्स क्या होते हैं, स्कूल्स इंस्टीट्यूशंस होते हैं, तो इसलिए इसमें कॉमन सेंस ये कहता है कि मॉडल इंस्टीट्यूशन कहना सही होगा, मॉडल कंस्ट्रक्शन कहना सही नहीं होगा। ठीक है, मॉडल इंस्टीट्यूशन, तो यहाँ पर डी आ जाएगा इसके बाद। ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा इसमें डी। अब देखिए इसमें भी एक वर्ब दी है क्योंकि यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर टू डेवलप दिया है तो इसीलिए यहाँ पर भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी इसमें दी है, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के अकॉर्डिंग और इस वर्ड के अकॉर्डिंग इसमें आपका जो आंसर होगा वो यही होगा, मतलब ए के बाद इसमें डी ही आएगा। ठीक है, he also directed the department to develop the new school as model institution and engage modern and engage modern engage modern construction technology. हाँ, इसके बाद ये आ जाएगा, सी आ जाएगा, ए डी, हाँ इसके बाद सी आ जाएगा, मॉडर्न के बाद यहाँ पर जुड़ जाएगा modern construction technology, modern construction technology, modern construction technology for early completion of construction work. उसके बाद आ जाएगा आपका बी। ठीक है, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा ये कंस्ट्रक्शन वर्क। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा आपका ए डी सी बी। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एक क्वेश्चन और है, द यूएस इज ए। अब यहाँ पर, यहाँ पर देखिए क्या सेंटेंस लिखा है, द यूएस इज ए। तो इज ए के बाद यहाँ पर आपको क्या चाहिए, यहाँ पर आपको नाउन चाहिए। जैसे मैं बोलता हूँ कि, अ, swimming is a good exercise, ठीक है, तो एक्सरसाइज नाउन है। उसी तरीके से, अ, द यूएस इज ए, यहाँ पर कॉमन सेंस कहता है कि यहाँ पर एक नाउन आपको चाहिए, तो इसलिए बाकी सारे ऑप्शन जैसे टू वाला जो ऑप्शन है ये गलत हो जाएगा, एंड वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर आएगा the US is a nation of immigrant, ये आप बोल सकते हैं यहाँ पर नेशन ऑफ इमिग्रेंट, इमिग्रेंट्स। और उसके बाद आप बोल सकते हैं, देखिए यहाँ पर यूएस चूंकि, चूंकि सिंगुलर है और यहाँ पर वर्ब में एस लगा हुआ है, तो ये ओज जो हम बोल रहे हैं ये किस लिए बोल रहे हैं, ये हम बोल रहे हैं यूएस के लिए जो कि सिंगुलर है। तो इसलिए यहाँ पर ये जो है ये यूएस जो बोल रहे हैं हम, ये इसके लिए बोल रहे हैं, ये ओज जो हम बोल रहे हैं ये यूएस के बोल रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर ये वाला जो सेंटेंस है ये डी, ये इसके बाद में आ जाएगा। The US is a nation of immigrants and owes its, देखिए इट्स भी आया है तो इट्स भी हमने यूएस के लिए लगाया है। The US is a nation of immigrant and owes its predominant position. अब पोजीशन के बाद क्या आएगा इसमें, position in the present global order, uh, to its being an open society. इसके बाद आ जाएगा आपका सी और बी, सी और ए, ठीक है, बी डी सी ए इसमें ऑप्शन बन जाएगा आपका, B D C C A, B D C A, ये आपका इसमें ऑप्शन बन जाएगा। ठीक है, इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। ये है कॉलम वाले क्वेश्चंस और ये भी फर्स्ट टाइम, अ, एग्जाम में पूछे गए थे और काफ़ी क्वेश्चंस, अ, काफ़ी कंफ्यूजिंग लगे थे ये स्टूडेंट के क्वेश्चन। तो इसमें करना क्या है, इसमें देखिए यहाँ पर पूरा इंस्ट्रक्शन दिया है तो इसको आप पढ़ सकते हैं और इसका मैं समरी आपको बता देता हूँ कि इसमें क्या करना है। तीन सेंटेंस यहाँ दिए हैं कॉलम ए में और तीन सेंटेंस दिए हैं कॉलम बी में। तो इन सेंटेंसेस को कॉलम ए के जो सेंटेंसेस हैं इनको कॉलम बी के सेंटेंसेस से आपको मैच करना है और जो जो मैचिंग सही है उसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर आंसर आएगा। सेंटेंस ग्रामेटिकली भी सही होने चाहिए और कॉन्टेक्स्टुअली भी सही होने चाहिए, कॉन्टेक्स्ट वाइज वो सही होने चाहिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं as the head of the family he ensures that he goes out and earn, that he goes out and earn a living for his family.
ठीक है, तो इसमें आपका ए और एफ तो सही बन रहा है इसमें, लेकिन इसमें आपका अर्न में भी एस होना चाहिए। ही गोज आउट, चलो एक सेकंड पढ़ते हैं इसको। Ravi such a disorganised fellow that he runs around like a headless chicken, ये सेंटेंस भी सही है। ठीक है, तो नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। The boy next door nags his parent because he succeeds to make everyone laugh. तो ये सेंटेंस देखिए ग्रामेटिकली तो सही है लेकिन कॉन्टेक्स्ट वाइज गलत है। वैसे ये ग्रामेटिकली भी गलत है क्योंकि सक्सीड के बाद यहाँ पर इन आता है इसमें, तो इसमें लेकिन ये वाला सेंटेंस भी सही है। ए और Ravi such a disorganised fellow that he runs around like a headless chicken. Such that हम लगाते हैं, कोऑर्डिनेटिव कंजक्शन है ये, और रीज़न को बताने के लिए हम लगाते हैं। ठीक है, तो इसमें भी हम रीज़न बता रहे हैं कि he runs around like a headless chicken, वह हेडलेस चिकन की तरह घूमता रहता है, क्यों? क्योंकि वह डिसऑर्गेनाइज है। तो उस हिसाब से तो ये सेंटेंस आपका सही है और ये वाला सेंटेंस भी एक्चुअली सही है, ए एफ वाला भी सेंटेंस सही है, लेकिन बी और डी का कॉम्बिनेशन का इसमें ऑप्शन में है ही नहीं, इसमें केवल ए और एफ का है। ठीक है, तो इसमें आपका आंसर होगा एक्चुअली नन ऑफ दीज। ठीक है, इसमें आपका आंसर होगा नन ऑफ दीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Some rich guy from Boston just bought the house next to mine. देखिए इसमें बाकी तो सब सही है लेकिन इसमें रिच गाइज होना चाहिए ये, यानी ए और एफ, ए और एफ का कॉम्बिनेशन इसमें बन सकता था लेकिन ये गलत है। दूसरा देखते हैं, people tend to raise their voices when they are losing an argument. B और डी का, बी और डी सही है एक्चुअली, ए और एफ गलत है, ए और एफ गलत है और बी और डी सही है इसमें, बी और डी, लेकिन बी और डी का, बी और डी का हाँ ऑप्शन तो है इसमें, बी और डी का। ये देखते हैं, as soon as the herd heard the gun shot they all were fatally injured, मतलब जैसे ही हर्ड ने गन शॉट की आवाज़ सुनी वो लोग इंजर्ड हो गए, लेकिन गन शॉट की आवाज़ सुनने से इंजर्ड कोई नहीं हो सकता, तो इसलिए ये कॉन्टेक्स्ट वाइज ये सेंटेंस गलत है। इसमें केवल बी और डी का ही कॉम्बिनेशन बन रहा है। People tend to raise their voices when they are losing an argument, तो बी और डी, बी और डी इसमें आपका आंसर होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, Tom always drinks at least three cups of coffee in the morning. A और एफ का कॉम्बिनेशन इसमें बन रहा है, ठीक है, ए और एफ का कॉम्बिनेशन इसमें बन रहा है, बिल्कुल सही है ये sentence. If he had taken his doctor's advice he he might still be alive. देखिए हैड के साथ हम would have been, could have been या माइट हैव बीन लगा सकते हैं, माइट नहीं लगाएंगे, माइट हम लगाते हैं सेकंड फॉर्म के साथ।
ठीक है, तो हैड के साथ तो ये गलत हो गया आपका, तो बी और डी का कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा आपका। नेक्स्ट हम देखते हैं, I can still remember the time when we होना चाहिए, तो सी और ई का कॉम्बिनेशन भी इसमें नहीं बन रहा। इसमें कॉम्बिनेशन केवल ए और एफ का बन रहा है और ए और एफ का यहाँ पर, अ, कोई भी ऑप्शन नहीं दिया है, इसलिए इसका आंसर होगा none of these. Next sentence देखते हैं, it seems like yesterday but it is actually nearly 10 years since we first met. ये स्ट्रक्चर सही है, it seems like yesterday but it is actually nearly 10 years since we met, तो ए और ई करेक्ट हैं इसमें। नेक्स्ट हम देखते हैं, I can't believe Vijay is still talking about what happens 2 years ago, what happened होना चाहिए, तो ये नहीं बनेगा एक्चुअली। नेक्स्ट देखते हैं, the only thing that really matters is whether और not you are happy, ये सही है, सी और डी, यानी ए ई और सी डी, ए ई और सी डी ऑप्शन ही नहीं है इसमें, ए ई और सी डी, इसलिए इसका आंसर होगा नन ऑफ दीज। नेक्स्ट देखते हैं, after school Jack usually sticks around as long as he can because he doesn't want to go home. A और ई सही है sentence. We are planning on doing the sights of the city tomorrow morning, ये भी सही है। बी और एफ, बी और एफ सही है। नेक्स्ट देखते हैं, even the repair man couldn't figure out what had gone wrong with the micro, ये भी सही है। सी और डी भी सही है, ठीक है। A E B F C D, लेकिन इसमें ऑप्शन ही नहीं है, ऑल ऑफ द अबव का इसमें ऑप्शन ही नहीं है, इसमें केवल दो ही दो ही ऑप्शन दिए हैं, तो इसलिए इसका आंसर भी नन ऑफ दीज ही होना चाहिए। एक बार हम पढ़ लेते हैं, देखिए after school Jack usually sticks around, देखिए ये प्रेजेंट सिंपल टेंस है, स्टिक्स इसलिए इसमें एस लगा है, और स्टिक अराउंड का मतलब है कि वहां पर रुक जाना। After school Jack usually sticks around as long as he can because he doesn't want to go home. तो ए और ई का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही है, लेकिन ए और ई का ऑप्शन इसमें दिया ही नहीं है, तो इसलिए नन ऑफ दीज इसका आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना फीडबैक दीजिए। ये क्वेश्चंस मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं, यदि इसमें आपको कोई गलती लगी हो, कोई डाउट लग रहा हो, तो इन नंबर्स पर आप मुझसे बात कर सकते हैं और इस ईमेल आईडी पर आप मुझे अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। इस तरह के वीडियोस मैं इस ई कोर्स में और इस टारगेट बैच में अपलोड करता रहूँगा। इसके बारे में अपना फीडबैक आप मुझे ज़रूर ज़रूर दें इस ईमेल आईडी पर और इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.